क्या आपने कभी सोचा है कि जंगल का असली राजा कौन है? हाँ, आप सही सोच रहे हैं. बाग, ये वही प्राणी है जिसने पूरी दुनिया को अपनी शक्ती, चपलता और क्रूरता से हैरान कर दिया है. लेकिन क्या आप जानते हैं कि बाग आखिर कैसे बना दुनिया का सबसे शक्तिशाली शिकारी? इस कहानी में वो सब कुछ है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा. तो चलिए, आज हम जानेंगे कि बाग कैसे बना इस धर्ती का सबसे खतरनाक प्रिडेटर. लेकिन आज जो बाग हम देखते हैं, उसका विकास लगभग 2 मिलियन साल पहले शुरू हुआ. ये प्राणी उत्पन हुआ था एश्या के घने जंगलों में, जहां इसे अपने आपको जीवित रखने के लिए शिकार की कला में महारत हासिल करनी पड़ी. इसकी लंबी, घनी, धारियों वाली खाल, इसकी विशाल मांसपेशियां और तेज दांत, ये सभी कुछ इसे एक परफेक्ट प्रिडेटर बनाने के लिए विकसित हुए. जब अन्य जीवों ने चलना, दौडना और अपने शिकार को पकड़ना सीखा, तो बाग ने अपनी ताकत, धैर्य और चुपचाप हमला करने की कला में महारत हासिल की. ये वो दौड था जब प्रिथवी पर कई शिकारी थे, लेकिन बाग का उद्भव एक ऐसी घटना थी, जिसने पूरे एकोसिस्टम को बदल कर रख दिया. बाग का शरीर एक अद्भुत करती है, इसका वजन तीन सो किलो तक हो सकता है, और फिर भी, ये इतनी चपलता से चलता है जैसे कोई साया, इसकी ताकत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है, कि ये अपने वजन से दस गुना बड़े शिकार को भी धराशाई कर सकता ह और इसकी आंक हैं, ये रात में भी इतनी तेज होती हैं कि आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं, बाग के दात और नाखून इसे एक असली प्रीडेटर बनाते हैं, इसके दात इतने तीखे होते हैं, कि एक ही वार में शिकार का काम तमाम कर सकते हैं, इसके पंजों में छुपे दस सेंटी मीटर लंबे नाखून इसे ऐसा हत्यार बनाते हैं जिसे नजर अंदाज करना मुम्किन नहीं बाग की शिकार करने की तक्नीक इतनी सठीक और खतरनाक है कि एक बार जो इसके निशाने पर आ जाए उसका बच पाना नामुम्किन है ये पहले चुपचाप शिकार के पास पहुँचता है और फिर अचानक एक घातक हमला करता है ये हमला इतना तेज और अनायास होता है कि शिकार के पास सोचने का भी समय नहीं होता बाग का हमला ऐसा होता है कि शिकार का गला पकड़ कर उसकी सांसें थम जाती है ये तकनीक उसे बनाती है सबसे निर्दई शिकारी जिसने प्रकृती के हर नियम को अपने पक्ष में कर लिया है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बाग एक अकेला शिकारी है ये समूह में शिकार नहीं करता बलकि अकेले ही अपने हर मिशन को अंजाम देता है हाँ ये सच है कि बागों के परिवार होते हैं लेकिन शिकार के समय ये पूरी तरह से अकेले होते हैं और यही इसकी सबसे बड़ी ताकत है इसके इलाके पर इसकी पकड़ इतनी मजबूत होती है कि कोई भी अन्य शिकारी इसके क्षेत्र में प्रवेश करने की हिम्बत नहीं करता है। ये अपने इलाके को चिन्हित करता है और इसे किसी भी बाहरी खतरे से बचाने के लिए हमेशा तयार रहता है। लेकिन जितना ये शिकारी खतरनाक है, उतना ही इसके अस्तित्व पर संकट मंडरा रहा है। लगातार घटते जंगल, इंसानी हस्तक्षेप और अवैध शिकार ने बागों की संख्या को बेहत कम कर दिया है। अगर ये सिलसिला जारी रहा, तो वो दिन दूर नहीं, जब ये सबसे शक्तिशाली शिकारी इतिहास के पन्नों में ही सिमट कर रह जाएगा। लेकिन उम्मीद अभी भी बाकी है। सरकारें और कई संगठनों ने बागों को बचाने के लिए अभूत पूर्व कदम उठाए हैं। अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम बागों को बचाने के लिए अपना योगदान दें, ताकि ये शेर सा गरजता प्राणी हमारे जंगलों में यूं ही बना रहे। तो ये थी कहानी उस प्राणी की, जिसने अपनी शक्ती और रणनीती से खुद को इस धर्ती का सबसे शक्तिशाली शिकारी बना लिया। बाग सिर्फ एक जानवर नहीं, बलकि एक प्रतीक है शक्ती, धैर्य और सर्वाइवल का और ये जरूरी है कि हम इस प्रतीक को आने वाली पीडियों के लिए सुरक्षित रखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें।